एकदम ब्लैक कलर का टार्च आपको मिल रहा है यहाँ पे, और जो काफ़ी आकर्षक बनाया हुआ है इन्होंने, देखने में भी काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। अब चलिए इसको हम जला के दिखाते हैं कि जलने पे कैसे जलता है। तो सबसे पहले देखिए ये इस पोजीशन पर है, फर्स्ट पोजीशन पर, तो ये खूब तेज़ से जल रहा है। उसके बाद थोड़ा सा जो है इसका रोशनी जो है थोड़ी सी कम हुई है। उसके बाद थर्ड पोजीशन पे इसमें जो दिया हुआ है लैंप, इमरजेंसी लाइट की तरह, ये जल गया। उसके बाद फोर्थ पोजीशन पे ऑफ हो जा रहा है। इसको चार्ज करने के लिए इन्होंने यहाँ पे पीछे कपलर दिया हुआ है, जिसको आप पुश करके और आगे की तरफ इसको ढकेलेंगे तो ये बाहर निकल जाता है। उसके बाद क्या करना है, इसको हल्का सा प्रेस करना है, उसको पीछे खींच लेना है। तो जब भी आपको निकालना हो तो आपको ऐसे ढकेलना नहीं है, आप हल्का सा इसको प्रेस कर दीजिए, ऐसे इसको हल्का सा प्रेस कर दीजिए और प्रेस करने के बाद आप इसको बाहर निकाल दीजिए, तो ये ऑटोमेटिक बाहर निकल जाएगा। तो इसमें जो बैटरी इन्होंने डाला हुआ है वो बैटरी जो है 3.7 वोल्ट की बैटरी है। जैसा कि जे वाई सुपर के और भी अलग-अलग टार्चों में यही बैटरी पड़ी रहती है, तो इसमें भी इन्होंने यही सी बैटरी का यूज किया हुआ है। और इसका जो बैटरी बैकअप है, अगर आप सामने वाला जलाएंगे तो छः से सात घंटा जलता है, और अगर आप, आप इस लाइट को जलाते हैं पीछे वाले को तो लगभग चार घंटा बैटरी बैकअप देता है। और जब आप इसमें चार्जर लगाएंगे तो इसमें ये इंडिकेटर दिया हुआ है जो चार्जिंग को शो करता है। जैसे ही आप इसमें लाइट में इसको लगाएंगे तैसे ये बत्ती जल जाती है और लगभग ढाई से तीन घंटे में ये फुल चार्ज हो जाती है। फुल चार्ज का कोई इसमें नोटेशन नहीं दिया हुआ है और एक इसका जो टाइम बनाया गया है कि लगभग ढाई से तीन घंटे में ये बैटरी को फुल चार्ज कर देता है। और इसकी कीमत जो है लगभग 150 या 160 रुपये के आसपास में है, इसका होलसेल रेट है। मार्केट में इसकी कीमत जो है फुटकर में दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये के आसपास में आपको ये मिलेगा। तो अभी जे वाई सुपर कंपनी ने इस टार्च को जल्दी ही लॉन्च किया है, तो काफ़ी अच्छा है और रेट भी इसका बहुत अच्छा है, जो डेढ़ सौ रुपये के आसपास में इसका रेट है। और इसमें जो बैटरी हमको मिलती है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की बैटरी मिलती है, जिससे इसका बैकअप काफ़ी बढ़ जाता है।